सो हेलो दोस्तों, once again welcome back to my channel. So दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए स्विंग हाई और स्विंग लो की स्ट्रेटेजी लेकर आया हूं, जिससे आपकी ट्रेडिंग की नॉलेज और एक्यूरेसी बढ़ाने में बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। सो दोस्तों, हमेशा की तरह मैं आपको सबसे पहले ड्राइंग पैड में समझाता हूं, उसके बाद मैं आपको लाइव मार्केट में ट्रेड लेके दिखाऊंगा। तो चलो ड्राइंग पैड में समझते हैं। सो दोस्तों, अब आप स्क्रीन में देख सकते हो, यहाँ पे मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। तो उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि थोड़ा भी वीडियो स्किप मत करना, क्योंकि एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाला है। क्योंकि आपको आपकी एक्यूरेसी अच्छी करनी हो ना, तो आपको एक एक पॉइंट पे ध्यान से देखना है कि क्या लॉजिक है इसका, समझ रहे हो दोस्तों। सो आप देख सकते हो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। तो अब आप यहाँ पे देखो कि रेड कैंडल की विक ग्रीन कैंडल की कंपैरिजन में, मतलब कि ग्रीन कैंडल की वीक है इसके कंपैरिजन में ऊपर है, तो इसको आप स्विंग हाई बोलोगे, समझ रहे हो। आपको बहुत लोगों को पता ही होगा कि स्विंग हाई किसे बोलते हैं, पर मैं आपको इसके पीछे का लॉजिक समझाऊंगा कि इसको स्विंग हाई क्यों बोलते हैं। सो दोस्तों, जब भी मार्केट में बायर्स प्रेजेंस होते हैं ना, तो स्विंग हाई बनता है। मतलब कि यहाँ पे भले सेलर की एंट्री हुई है, पर ये सेलर को पता है कि बायर्स यहाँ तक गए हैं, समझ रहे हो। तो अब ये सेलर क्या करेगा, ये जो सेलर है वो क्या करेगा, ये क्वेश्चन है। जब भी स्विंग हाई बने तब की बात कर रहा हूं। तो ये सेलर अब इसका हाई देख के, मतलब कि खुद का हाई देख के कोई लेवल ढूंढेगा, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, मतलब कि सेलर कोई लेवल ढूंढेगा, समझ रहे हो। ये जो रेड कैंडल है इसका हाई, तो अब लेवल कैसे ढूंढेगा कि सेलर यहां से कंटिन्यूएशन कर सकता है जब तक कोई लेवल ना आ जाए, समझ रहे हो। समझ लो कि यहाँ पे कोई लेवल आ गया, तो धीरे धीरे सेलर्स यहाँ पे खत्म हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये एक लॉजिक है, मैं आपको लॉजिक समझा रहा हूँ मार्केट का, कि ये जो हाई है इसका इम्पैक्ट आपको यहाँ से दिखने मिलेगा, इसका इम्पैक्ट बोल रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, इसका लॉजिक आपको यहाँ पे काम आएगा। तो जब भी यहाँ पे बायर्स आते हैं रेड कैंडल को इंगल्फ करके, तो आपको यहाँ से हमेशा यही सोचना है कि यहाँ से आपको पुट डायरेक्शन के लिए कभी भी ट्रेड नहीं लेना है, यहाँ से आपको कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। इस बात का खास ध्यान रखना दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे कोई भी चांस नहीं है कि अब यहाँ से मतलब कि सेलर्स आए, ठीक है। मतलब कि मोस्टली क्या होता है कि ये लेवल को भी अब रिस्पेक्ट नहीं करेगा, ये जो लेवल है ना इसको भी मार्केट रिस्पेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो आपने ये सीख लिया। अभी कई कई बार क्या होता है कि अब स्विंग हाई बना दिया, पर इसके बाद अचानक वापस ग्रीन कैंडल आ गई, ऐसे आपने देखा होगा बहुत बार मार्केट में। तो इसका मतलब यही है कि यहाँ से बायर्स मतलब कि कंटिन्यूएशन कर सकते हैं। तो मेरा मतलब यही है बोलना कि जब भी आप ट्रेड लो ना, तो यहाँ पे आप पुट डायरेक्शन के लिए कभी भी मत सोचना, भले आप कोई स्ट्रेटेजी में अप्लाई करके देखो या मतलब कि प्राइस एक्शन में यूज़ करो, यहाँ पे आप कभी भी पुट डायरेक्शन के लिए ट्रेड नहीं लेना है, वरना आपका ट्रेड आपको भले कितनी भी एक्यूरेसी अच्छी हो पर आपका लॉस ही होगा यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। अभी यहाँ पे क्या होता है कई बार कि सेलर्स खुद के मतलब कि वीक के अंदर क्लोज हो जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देखो, जैसे कि इसकी वीक है ये। अब यहाँ पे सेलर्स खुद के वीक के अंदर ही क्लोज हो गया, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे बायर्स एंटर होंगे, समझ रहे हो। तो यहाँ का प्रेशर आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। तो इस कैंडल के बाद आप कभी भी ट्रेड लो तो आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है, समझ रहे हो दोस्तों। बीच बीच में कहीं भी आपको रेड कैंडल भी ऐसे देखने मिल सकती है, पर आप कैसे उसको यूज कर रहे हो वो इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो। अब आपने यहाँ पे स्विंग हाई देख लिया, अब समझ लो कि यहाँ पे स्विंग हाई नहीं बनाया मार्केट ने, यहाँ पे स्विंग हाई नहीं बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे अब यहाँ पे कंफर्म हो गया है कि अब बायर्स यहाँ पे इंटरेस्टेड नहीं है मतलब कि कंटिन्यूएशन करने में, और सेलर्स को ये बात का पता चल गया यहाँ पे इसकी मतलब कि जो ऊपर वाली वीक है उसको देख के। तो अब आपको जब भी मार्केट में यहाँ से दो से तीन कैंडल रेड कैंडल मतलब कि रेड कलर की देखने मिले तो आप समझ जाना कि अब यहाँ पे सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है। अब यहाँ से मार्केट में सेलर्स के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, समझ रहे हो। और आपको डबल कंफर्मेशन लेनी हो ना दोस्तों, तो आप क्या कर सकते हो जब कंटिन्यूएशन के लिए जाना हो तो जब भी एक अच्छी खासी हेल्दी कैंडल हो तो ये देखो कि इसके बाद वाले कैंडल है वो कहाँ से ओपन हो रही है, समझ लो कि जहाँ से क्लोज हो रही है वहाँ से ओपन हो रही है, या फिर बॉडी के अंदर से ओपन हो रही है, समझ रहे हो। आप जो भी स्ट्रेटेजी यूज़ करते हो इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये 100% आपको मतलब कि श्योरिटी देगा कि आप कंटिन्यूएशन के साथ जा सकते हो, जब भी बॉडी के अंदर से दे या जहाँ से क्लोजिंग हुई है वहाँ से ओपन हो तब, ठीक है। और आपको इग्नोर करना है जब गैप अप ओपनिंग दे यहाँ से, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इग्नोर करना है क्योंकि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। ऐसे मतलब कि मार्केट क्या करता है, कई कई बार ऐसे जाता है फिर ऐसे ऐसे रिवर्स हो जाता है और रेड कैंडल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है दोस्तों। मतलब कि ऐसा एक लॉजिक है, समझ रहे हो। तो स्विंग हाई ऐसे काम करता है और जब स्विंग हाई नहीं बनता तो मार्केट कंटिन्यूएशन मतलब कि सेलर्स ऐसे करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आपने स्विंग हाई के लिए सीख लिया, अब मैं आपको स्विंग लो के लिए सिखाता हूँ। सो दोस्तों अब आप स्क्रीन में देख सकते हो यहाँ पे मैंने स्विंग लो का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। तो उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपको आपकी एक्यूरेसी अच्छी करनी हो तो मार्केट में छोटी-छोटी चीज़ें आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि कैंडल कंपैरिजन, फिर वीक रीडिंग या फिर लेवल। ये जो आपने सीख लिया ना तो समझ लो कि आपकी एक्यूरेसी अपने आप ही अच्छी हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो चलो समझते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने स्विंग लो बनाया हुआ है। तो स्विंग लो कैसे पहचानते हैं कि ये जो ग्रीन कैंडल है इसने प्रीवियस रेड कैंडल से नीचे विक लंबा बनाया है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। इससे इसके साथ कंपैरिजन करो रेड कैंडल के साथ, इसका विक और इसका विक नीचे है। जब भी मतलब कि ग्रीन कैंडल का विक नीचे हो तो आप इसको स्विंग लो बोल सकते हो, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि मार्केट में अभी भी सेलर्स प्रेजेंस है। तो ये बायर्स क्या करेगा कि कोई लेवल ढूंढेगा, यहाँ पे समझ लो कि कोई लेवल है, तो बायर्स यहाँ तक धीरे धीरे कंटिन्यू कर सकता है इसे, या फिर एक बड़ी कैंडल भी बना सकता है। मतलब कि सिचुएशन होती है ऐसी, मैं आपको एक दो सिचुएशन दिखा देता हूँ, ठीक है। वरना यहाँ पे आपको एक रेड कैंडल भी देखने मिल सकती है, इसके बाद वापस ऐसे हो सकता है, यहाँ पे एक रेड कैंडल आएगी, इसके बाद वापस वो यहाँ जाएगा। तो जब भी लेवल ढूंढे, इसके बाद अब सेलर्स वापस वापस यहाँ से एंटर होंगे, ऐसे स्ट्रांगली एंटर होंगे हमेशा। आप देखना, बैक टेस्टिंग करना, कहाँ पे भी देखना।
सो सेलर्स स्ट्रांगली नहीं तो धीरे धीरे भी एंटर हो ना, तो आपको यहाँ पे कभी भी बाइंग की अपॉर्चुनिटी नहीं देखनी है। दोस्तों ये बात का खास ध्यान रखना कि यहाँ पे आपको कभी भी बाइंग की अपॉर्चुनिटी नहीं देखनी है, ठीक है। अगर आपको लेवल से डर लग रहा है ना, तो ये जो लेवल है ना, यहाँ पे आप स्किप कर दो, ठीक है, यहाँ पे आप स्किप कर दो, यहाँ तक आप सेलिंग के लिए जा सकते हो। फिर जैसे ही ब्रेक हो तो यहाँ पर रिट्रेसमेंट कैंडल का भी वेट मत करो, यहाँ पे रिट्रेसमेंट कैंडल के आने के ये चांसेस बहुत कम है। तो आप अब यहाँ से सेलिंग के लिए अपॉर्चुनिटी देखो, ठीक है। भले ही आप एक मिनट में अप्लाई कर रहे हो या फाइव मिनट या फिर आप लॉन्ग टर्म में भी अप्लाई करो, तो ये चीज़ काम आती है, मतलब कि ऐसे मार्केट वर्क करता है। तो ये लेवल के लिए तो आपने देख लिया। अभी समझ लो कि यहाँ पे कोई लेवल नहीं है दूर दूर तक, तो मार्केट क्या करेगा, खुद के वीक के अंदर ही क्लोज हो जाएगा ऐसे। अब देखो कंपैरिजन करो, इसका वीक यहाँ पे खुद के वीक के अंदर ही क्लोज हो गया। तो यहाँ पे आपका गोल्डन चांस है कि आप यहाँ से सेलिंग के लिए जा सकते हो, मतलब कि यहाँ पे आपको शॉर्ट शॉट मिलेगा। ऐसा कभी भी मतलब कि मार्केट में देखने मिले ना, तो आप बड़ा रिस्क ले सकते हो। यहाँ पे आपको 110% विनिंग मतलब कि विनिंग ट्रेड ही मिलेगा, ठीक है दोस्तों। जब भी मतलब कि कैंडल के अंदर कैंडल श्रिंक हो जाए और ऊपर से जो डाउन ट्रेंड चल रहा है ना, तो ये किंग है ये कैंडल, ऐसा समझने का, ठीक है। तो ऐसे सेलिंग के लिए अपॉर्चुनिटी देखो। और कई बार क्या होता है कि डायरेक्टली यहाँ से आ जाती है सेलिंग के कैंडल, तो बस यही कंफर्म हो गया कि अब सेलर्स ही कंटिन्यूएशन करेंगे। ये स्विंग लो है, इसके बाद सेलर्स ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंट्री ली है, तो अब यहाँ पे सेलिंग की अपॉर्चुनिटी आपको देखनी है। आप यहाँ पे कोई भी स्ट्रेटेजी में अप्लाई करो तो आपको सेलिंग के लिए ही जाना है, ठीक है दोस्तों। अभी समझ लो कि यहाँ पे स्विंग लो नहीं है, जैसे मैंने आगे आपको बताया था स्विंग हाई के बारे में। तो अब आपको यहाँ पे हमेशा बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है, ठीक है। यहाँ पे हमेशा आपको ध्यान रखना है कि बाइंग के लिए आपको जाना है, कभी भी ट्रेड लो तब। यहाँ पे कई बार क्या होता है, ऐसे आती है कैंडल, फिर रेड रेड कैंडल आती है, तो रेड कैंडल यहाँ पे क्या करती है पता है कि एक हाई बनाती है ऐसे प्रीवियस हाई से, प्रीवियस हाई से हाई बनाती है, तो ये कंफर्म हो गया कि अब यहाँ पे बार्स और मतलब कि बार्स प्रेजेंस है। यहाँ पे स्विंग लो नहीं बनाया था तो यहाँ पे स्विंग हाई बना दिया था, ठीक है, मतलब कि इसे लॉजिक होता है। तो आप इसके बाद भी कंटिन्यूशन के लिए ट्रेड ले सकते हो, आपका आसानी से ट्रेड विन हो जाएगा दोस्तों। कभी भी मतलब कि आप ट्रेड लो, आपको यहाँ पे कभी भी सेलिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं देखनी है। आप जो मैंने आगे समझाया था वहाँ पे भी आप ऐसे ट्राई कर सकते हो कि समझ लो कि ग्रीन ग्रीन कैंडल है तो रेड कैंडल ने स्विंग, समझ मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ कि ग्रीन कैंडल है, ठीक है। अब रेड कैंडल आई है, इसने स्विंग हाई नहीं बनाया हुआ है कंपेरिजन टू ग्रीन कैंडल, ठीक है। तो अब क्या करेगा मार्केट कि अब बार्स यहाँ पे थोड़े से आएंगे और समझ लो कि यहाँ पे लो बना दिया एक प्रीवियस कैंडल से, तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ से आप सेलर्स कंटिन्यूएशन करेंगे, ठीक है। मैंने आगे आगे आपको स्विंग हाई के लिए समझाया था ना, उसके लिए है, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे मार्केट वर्क करता है। तो स्विंग, ये आपको स्विंग लो के बारे में पता चल गया। तो आपको कैंडल कंपैरिजन मैं आपको दिखा देता हूँ कि समझ लो कि आपको सेलिंग के लिए जाना है तो हमेशा हेल्दी कैंडल ढूंढो। जब आपको शॉर्ट शॉर्ट लेना है तब की बात कर रहा हूँ, वरना आपको प्रैक्टिस होगी ना तो आपको पता चल ही जाएगा मार्केट रीडिंग कि कैसे मार्केट वर्क करता है। सो, जब भी बॉडी के अंदर से ओपन हो ना नेक्स्ट कैंडल, तो आप आंखें बंद करके यहाँ से सेलिंग के लिए मतलब चले जाओ। आप 1 मिनट ट्रेडिंग कर रहे हो तो भी ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और जब भी ओपनिंग पॉइंट से ओपनिंग पॉइंट पे ओपन हो तब आपको सेलिंग के लिए जाना है। कभी भी गैप डाउन ओपनिंग देना तो आपको कभी भी ट्रेड नहीं लेना है, ये रूल बना लो आपका। यहाँ से यहाँ से क्या होता है, कई बार ऐसे होता है कि मार्केट यहाँ आ गया यहाँ गया, फिर अचानक ग्रीन कैंडल हो गई, ऐसा आपने देखा होगा, ठीक है। तो आप ऐसे कैंडल कंफर्मेशन ले सकते हो, ठीक है। आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलो मैं आपको थोड़ा लाइव मार्केट में समझाता हूँ। तो चलो लाइव मार्केट में समझते हैं। सो दोस्तों, अब मैं आपको लाइव मार्केट में समझाऊँ उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात बता दूँ कि आपने मेरा पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो। मैं आपको ज्वाइन करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपका कोई लॉस होगा ना तो आप यहाँ से आसानी से रिकवर कर सकते हो। जैसे कि आप इस स्क्रीन में देख सकते हो, यहाँ पे मैं खुद के लाइव अकाउंट के साथ ट्रेडिंग के सिग्नल देता हूँ। सो दोस्तों, टेलीग्राम के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही है, सो ज्वाइन करना मत भूलना। और एक दूसरी बात दोस्तों कि आपको free VIP signal group join करना हो तो वो भी ज्वाइन कर सकते हो, उसकी पूरी डिटेल मेरे पब्लिक टेलीग्राम चैनल में दी हुई है। सो आप जरूर जाके पहले चेक करें, ठीक है। सो मैं सबसे पहले आपको यहाँ पे हिस्ट्री में थोड़ा समझा देता हूँ कि कैसे मार्केट में वर्क करता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अप ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखना कि कैसे मैं स्विंग लो और स्विंग हाई को यूज़ करता हूँ, ठीक है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मार्केट में स्विंग हाई बनाया हुआ है, ठीक है। जैसे कि आपको मैंने ड्राइंग पैड में समझाया था कि स्विंग हाई कैसे बनता है, तो एग्जैक्टली यहाँ पे है, ठीक है। तो जब भी स्विंग हाई बनता है ना तो मार्केट क्या करेगा, एक लेवल ढूंढेगा। तो यहाँ पे देखो मैंने एक लेवल बनाया हुआ है, छोटा सा लेवल है पर वर्क करता है ऐसी सिचुएशन में। तो अब मार्केट क्या करेगा, धीरे धीरे ये लेवल तक जाएगा और खुद के कैंडल के अंदर ही देखो एक क्लोज हो गया एग्जैक्ट। अब यहाँ से देखो स्ट्रॉन्ग बायर आए, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पे हमेशा आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है। जब आपको लेवल से डर लग रहा हो ना यहाँ पे, तो आप अवॉइड करो कि आपको ट्रेड नहीं लेना, ठीक है। इस बात का खास ध्यान रखना कि आपको लेवल से डर रहा है, डर लग रहा है तो आप थोड़ा रुक जाओ, क्योंकि क्या है कि कई बार आप प्रैक्टिस करोगे ना तो अपने आप आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे रिवर्सल आएगा कहाँ पे नहीं, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखो कि मार्केट खुद के अंदर ही क्लोज हो गया। तो अब यहाँ पे आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है। तो मैं आपको दूसरा यहाँ पे रीज़न बताता हूँ कि दूसरा रीज़न क्या है कि यहाँ पे मैं बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देखो ये जो ग्रीन कैंडल है इसने न्यू लो नहीं बनाया हुआ, मतलब कि स्विंग लो नहीं बनाया हुआ है। तो यहाँ पे दूसरी कंफर्मेशन ये हो गई कि यहाँ से आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी ही देखनी है। फिर आप यहाँ पे देख लो कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है, इसके बाद भी बाहर से वापस आ गए, भले ही यहाँ लेवल और इसके बीच में बीच में गैप था, पर ये गैप फिल नहीं किया, ठीक है। तो भी आप देख सकते हो यहाँ से बायर्स ने कंटिन्यूशन किया। सो दोस्तों ऐसे ये लॉजिक काम करता है। तो आप कोई स्ट्रेटेजी भी यूज़ करते हो ना तो उसमें आप ये ऐड कर सकते हो। आपने कई बार देखा होगा कि आपकी स्ट्रेटेजी कई बार मतलब कि वर्क करती है, फिफ्टी फिफ्टी वर्क करती है। तो इस, उसका रीज़न ही यही है कि आपको आगे का थोड़ा मतलब कि मार्केट का थोड़ा बेसिक नहीं पता, इसकी वजह से आपकी स्ट्रेटेजी वर्क नहीं करती, ठीक है दोस्तों। तो आप ये ज़रूर से मतलब कि यूज़ कर सकते हो और आप आपकी एक्यूरेसी अच्छी कर सकते हो, ठीक है। तो चलो मैं आपको थोड़ा मतलब कि लाइव ट्रेड लेके दिखाता हूँ। सो अभी यहाँ पे तो अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रही है। सो, यहाँ पे मैंने डायरेक्टली कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले लिया। मैं आपको दिखाता हूँ कि क्यों यहाँ पे मैंने डायरेक्टली कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले लिया। सो, दोस्तों यहाँ पे मैं खुद की स्ट्रेटेजी यूज़ की है इसलिए मैंने ट्रेड लिया है, पर मैं आपको दूसरा कंफर्मेशन ये स्विंग हाई और स्विंग लो का बता देता हूँ। सो, जैसे कि आप देख सकते हो मैं पहले यहाँ पे थोड़े लेवल्स रख दूँ, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सो अब यहाँ पे देखो, मार्केट में स्विंग हाई बनाया था, तो मार्केट क्या करेगा, एक लेवल तक जाएगा, जिससे कि यहाँ पे एक लेवल है तो इसने ये लेवल फॉलो किया, ठीक है। अब दूसरी बात, यहाँ पे स्विंग लो नहीं बनाया हुआ था, तो यहाँ पे बार्स का प्रेशर था, ठीक है। अब बार्स का प्रेशर था वो बात ठीक है, पर जैसे ही ये ओपनिंग पॉइंट को यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट कैंडल आई। ये पूरा जोन है दोस्तों, ये देखो मेरा ट्रेड तो विन हो गया, पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये पूरा जोन है। तो, तो जब बड़ा जोन होता है ना तो वीक काम करता है का तो ओपनिंग पॉइंट काम करता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या काम किया, ओपनिंग पॉइंट काम किया। ये मेरी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग मैं बोल रहा हूँ, पर आप भी ये यूज़ कर सकते हो। जब भी बड़ा जोन हो ना तब की बात कर रहा हूँ कि वीक काम करता है या ये ओपनिंग पॉइंट होता है वही काम करता है। सो मैं आपको ये समझा रहा था कि यहाँ पे स्विंग हाई है, तो मेरे को एक बात कंफर्म थी कि मेरे को कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। दूसरी कंफर्मेशन मेरे को यहाँ पे मिल गई थी कि यहाँ पे स्विंग लो नहीं बनाया हुआ है, तो यहाँ पे मेरे को दूसरी कंफर्मेशन मिल गई कि कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। पर जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे मेरे को देखने मिला कि ये तो एक रिट्रेसमेंट कैंडल है, तो यहाँ पे मैंने बिना सोचे यहाँ पे ट्रेड ले लिया। तो आपके सामने ही रिजल्ट है, देख सकते हो। तो यहाँ पे देखो मेरा ट्रेड कैसे आसानी से मतलब कि विन हो गया। सो दोस्तों ऐसे मार्केट में लॉजिक काम करता है, ठीक है। आप ऐसे ट्रेड लोगे ना तो समझ लो कि आपके मोस्टली सब ट्रेड विन ही होंगे। ये जो स्ट्रेटेजी आप मतलब कि कोई इंडिकेटर यूज़ कर रहे हो तो उसको बंद कर दो, वरना मतलब कि इंडिकेटर आप यूज़ कर रहे हो तो आपको पर्टिकुलर कहाँ पे ट्रेड लेना है उसमें आप ये अप्लाई करके देखो तो आपको पॉजिटिव रिव्यू मिलेंगे इसमें, ठीक है दोस्तों। और अभी आप यहाँ पे देखो कैसे ग्रीन कैंडल बन रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे ही विक का भी ब्रेकआउट हुआ तो रिट्रेसमेंट कैंडल आई और ग्रीन कैंडल बन गई। सो ऐसे मार्केट वर्क करता है। सो आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लग रहा होगा। सो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।